हेलो दोस्तों, मेरा नाम है श्रवण पटवा और आप सभी का हमारे YouTube channel knowledge all about में स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं SSC CHSL, जो अभ्यर्थी SSC CHSL का फॉर्म अप्लाई किए थे और पेमेंट करने के बाद भी उनका Payment Status Incomplete शो कर रहा है, वे इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। एसएससी के साइड प्रॉब्लम के कारण ऐसा समस्या आ रहा है, किंतु घबराने की ज़रूरत नहीं है। हम आपको बताने वाले हैं किस तरह आप अपने Payment Status को कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोस्तों, आपको एसएससी के साइट पे जाना है। एसएससी के साइट पे जाने के बाद लॉगिन आईडी, रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डालने के बाद एक कैप्चर कोड डालना है। उसके बाद लॉगिन बटन पे क्लिक करके लॉगिन हो जाना है। दोस्तों, एसएससी के साइट पे लॉगिन करने के बाद आपको जो है CHSL में जो आप आवेदन किए थे वहाँ पे आपको Payment Status पे क्लिक करना है। Payment Status पे क्लिक करने के बाद जो है आपको इस प्रकार का मैसेज शो करेगा, you have not paid the fees yet. तो ये जो समस्या है ये सर्वर प्रॉब्लम की वजह से है। इसका समाधान मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। इसके लिए आपको जो है यहाँ पे जो डबल वेरिफिकेशन ऑफ पेमेंट दिया हुआ है इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है आप फिर से एसएससी के होम पेज पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ से आपको फिर से यूज़र नेम, पासवर्ड और कैप्चर कोड डाल के लॉगिन करना है। दोस्तों, लॉगिन करने के बाद जैसे आप डबल वेरिफिकेशन पे क्लिक किए, उसके बाद फिर से आपको होम पेज पे ले जाता है एसएससी के। वहाँ पे यूज़र आईडी, पासवर्ड और कैप्चर कोड डालने के बाद फिर से लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको डबल वेरिफिकेशन ऑफ पेमेंट पे फिर से आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो है आपको ई रिसिप्ट कैंडिडेट कॉपी का जो है आपको यहाँ पे दिखाई देगा। ये देखिए, यहाँ पे जो है रजिस्ट्रेशन नंबर और किस डेट को ट्रांजैक्शन किया गया था वह आपको यहाँ पे ट्रांजैक्शन अमाउंट आर एस सौ रुपये, ट्रांजैक्शन स्टेटस सक्सेस का मैसेज डिस्प्ले कर रहा है। इस प्रकार जो है आप आसानी से अपनी प्रॉब्लम इनकम्प्लीट पेमेंट स्टेटस को समाधान कर पाएंगे। तो दोस्त, तो इस पे जो है आप प्रिंट करके आप अपने पास इसका नॉलेजमेंट ई रिसिप्ट सेव करके रख लें, रख सकते हैं। साथ ही क्लोज बटन पे क्लिक कर लें। अब जो है आपको यहाँ पे जो पेमेंट स्टेटस दिखा रहा था वह आपको सक्सेस का दिखाएगा। यहाँ पे your payment status not yet paid करके जो आ रहा था वह अब आपको यहाँ पे सक्सेस का दिखाएगा। इस पर आपको क्लोज कर लेना है। उसके साथ ही आपको एप्लीकेशन स्टेटस पे क्लिक करके आप चेक कर पाएंगे कि आपका पेमेंट स्टेटस कंप्लीट हुआ है कि नहीं। ये देखिए यहाँ पे पेमेंट स्टेटस अब कंप्लीट दिखाई दे रहा है, यहाँ पे इनकम्प्लीट शो करता है। एप्लीकेशन स्टेटस भी प्रोविजनल एक्सेप्टेड दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों के साथ भी शेयर करके सब्सक्राइब करें। और जो लोग मेरे इस चैनल पर पहली बार आए हैं वे लोग भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन आइकन को ऑन कर लें ताकि हमारे द्वारा इस प्रकार के हर टेक्निकल टिप्स एंड ट्रिक्स वाले वीडियो आपको जल्द मिलती मिल जाए और आप जो पेमेंट स्टेटस वाले समस्या से जूझ रहे थे वह आप इस वीडियो के माध्यम से आसानी से जो है अपना स्टेटस पेमेंट स्टेटस सक्सेसफुल कर पाएंगे। Thanks for watching. धन्यवाद। जय हिंद।